हेलो दोस्तों नमस्कार, AndroidTVHelper में आपका स्वागत है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।
तो आज का हमारा वीडियो है gamepad के बारे में। आप मोबाइल में gamepad कैसे यूज़ कर सकते हैं उसके बारे में बताऊंगा, तो वीडियो एंड तक देखना और आप androidtv में सभी गेम खेल सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको पहले प्ले स्टोर ओपन कर लेना है, उसमें आपको सर्च करना है झेंक रिमोट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पर सर्च करना है झेंक रिमोट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं झेंक रिमोट यहाँ पर आ गई है, तो उसको आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा और आपको टीवी में इंस्टॉल करना है एंड अपने मोबाइल में भी इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैं इंस्टॉल पर ओके कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गई है। फिर क्या करना है, अपना मोबाइल लेना है, उसमें आपको झेंक रिमोट प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा मोबाइल यहाँ पर है और यहाँ से आपको प्ले स्टोर से डायरेक्ट डाउनलोड कर लेना है झेंक रिमोट। तो यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है झेंक रिमोट और इसमें आप आराम से gamepad यूज़ कर सकते हो और आप androidtv में कोई भी गेम खेल सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं झेंक रिमोट यहाँ पर आ गया है और ये सबसे बेस्ट एप्लीकेशन है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गया है और आपको androidtv में एंड मोबाइल में दोनों में प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। फिर आपको सब कुछ बैक कर देना है और आपको एक सेटिंग करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको सेटिंग में चले जाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सेटिंग में जाना है। फिर यहाँ पर आपको एडिशनल सेटिंग में जाना है, नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं एडिशनल सेटिंग पर आपको ओके करना है। फिर आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करना है और डिवाइस प्रेफरेंस में जाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, फिर यहाँ पर आपको अबाउट में जाना है और जो लास्ट में ऑप्शन होगा बिल्ड का, उस पर आपको एट बार टैप करना है। तो यहाँ पर आपको एट बार टैप करना है तो जो आपका डेवलपर ऑप्शन है वो इनेबल हो जाएगा। और ये androidtv में एंड फायर स्टिक में दोनों में वर्क करता है एप्लीकेशन, तो आप दोनों में यूज़ कर सकते हो। तो फिर आपको क्या करना है, आपको बैक कर लेना है और यहाँ पर आपको जो डेवलपर ऑप्शन होगा उस पर आपको ओके करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन इनेबल है। फिर आपको यहाँ पर नीचे आ जाना है यूएसबी डबिंग पर, इसको भी आपको ओके करना है और इसको इनेबल कर देना है। तो यहाँ पर आपकी सेटिंग कंप्लीट हो गई है। तो फिर आपको सब कुछ बैक कर लेना है और वो एप्लीकेशन है वो आपको ओपन करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर ऐप में चले जाता हूँ और जो झेंक रिमोट है उसको मैं पहले टीवी में ओपन कर लेता हूँ। और आपको अपने मोबाइल में सेम वाईफाई से कनेक्ट करना है या आप अपने मोबाइल में हॉटस्पॉट ऑन करेंगे और टीवी में वाईफाई ऑन करेंगे तो भी चलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको जो भी परमिशन मांगे उसको यहाँ पर आपको अलाउ करना है, फिर यहाँ पर आपको ओके कर देना है। तो यहाँ पर सब कुछ कंप्लीट हो गया है। फिर अपना मोबाइल ले लेना है और उसमें भी ये एप्लीकेशन ओपन करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर झेंक रिमोट यहाँ पर है, इसको आपको ओपन कर लेना है। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं आप कोई भी बटन दबाएंगे तो आपका कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं माउस का बटन दबाता हूँ तो यहाँ पर आपकी टीवी का नेम आ जाएगा, उस पर आपको ओके कर देना है। तो आपका जो रिमोट ऐप है वो कनेक्ट हो जाएगा और इसी में आप gamepad यूज़ कर सकते हो। मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर रिमोट प्रॉपरली वर्क करता है और gamepad भी प्रॉपरली वर्क करता है। आप androidtv में कोई भी गेम आसानी से खेल सकते हो ये gamepad की मदद से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाता है। कास्ट करना हो तो कास्ट भी कर सकते हो, सभी ऑप्शन यहाँ पर है। फिर यहाँ पर आपको सेटिंग के साइड में यहाँ पर बटन है, उस पर आपको ओके करना है।
तो यहाँ पर आपको सभी कंट्रोल मिल जाएंगे और यहाँ पर आपको गेम का कंट्रोल मिल जाएगा। तो gamepad है, यहाँ से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रॉपरली वर्क करता है और आपको androidtv में कोई भी गेम खेलनी हो तो खेल सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी ऑप्शन यहाँ पर प्रॉपरली वर्क करता है। मैंने ट्राई भी कर लिया है, सभी गेम यहाँ से प्रॉपरली आप यूज़ कर सकते हो। और ये सबसे बेस्ट gamepad ऐप है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी कंट्रोल यहाँ पर आपको मिल जाएगा और ये रिमोट भी बेस्ट है और यहाँ पर आप gamepad भी यूज़ कर सकते हो। तो ये बेस्ट एप्लीकेशन है androidtv के लिए और आप फायर स्टिक में भी ये यूज़ कर सकते हो। और आपको आपके पास ये एंड्रॉयड फ़ोन है और आईओएस फ़ोन है, दोनों में चलता है। तो यहाँ से आप क्लोज भी कर सकते हो और आप रिमोट यूज़ करना हो तो रिमोट भी यूज़ कर सकते हो, माउस यूज़ कर सकते हो। और वीडियो अच्छा लगा तो please like and subscribe. Thank you for watching. Next video मिलते हैं।